आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे ICICI Bank के बारे में। आज करीब करीब पैंतालीस रुपए गिरा हुआ स्टॉक है ये। साथ साथ में HDFC Bank तो और भी ज्यादा सत्तर रुपए गिरा हुआ स्टॉक है। बुरी खबर है क्या यहां पर आपको इस डिप को खरीदना चाहिए? क्या ये अपॉर्चुनिटी की तरह से आपको मिल रहा है? आइए चलकर विश्लेषण करते हैं और देखते हैं क्या है हमारी सलाह इस स्टॉक के साथ में। सबसे पहले क्यों गिर रहा है, देखिए आपको बात समझनी है। एफआईआई यहां पर सेलिंग कर रहे हैं। इस करंट कैलेंडर ईयर में जनवरी एक से लेकर अब तक पिचासी हजार करोड़ रुपए एफआईआई ने कैश मार्केट में बेच दिया है। और कल जीडीपी का डाटा भी बिलो एक्सपेक्टेड आया, छह के नीचे आया है, तो ये कोई अच्छी खबर नहीं मानी जाएगी यहां पर इन Stock market के लिए। और जब जीडीपी का डाटा खराब आता है तो बैंकिंग सेक्टर स्टॉक काफी धराशायी हो जाते हैं। यही कारण है कि थोड़ा सा नीचे को गिर रहा है। बट जब से संदीप बख्शी जी ने यहां पर ICICI Bank की कमाल संभाली है तो पैरामीटर्स अच्छे हो रहे हैं। अगर कुछ पैरामीटर की स्टडी की जाए तो देखिए इनका रिटेल लोन मिक्स जो पहले 57% था वो बढ़कर 61% हो गया है, तो इसमें इजाफा आया है, रिटेल पर डिपेंडेंसी इंप्रूव कर रहे हैं। ये कॉर्पोरेट का लोन शेयर कम हुआ है, जो कि अच्छी बात है क्योंकि वहां पर सबसे ज्यादा डिफॉल्टर आते हैं, लोग बाग पैसे लेकर कॉर्पोरेट कंपनीज भाग जाती हैं, तो ये डिपेंडेंसी कम कर रहे हैं, वो अच्छी बात है। ओवरसीज बुक वैल्यू भी उन्होंने कम की है और इनका कासा भी थोड़ा सा नीचे गया है 44.90 के आसपास। अब अगर हम बात करें अदर नेट इंटरेस्ट मार्जिन, ये इंप्रूव हुआ है, जो कि एक पॉजिटिव खबर मानी जाएगी, 3.5 से बढ़कर 3.9 हुआ है। और अगर हम बात करें यहां पर जीएनपीए, तो जीएनपीए में सबसे अच्छी बढ़िया बात हुई है कि 8% से गिरकर 4.13% हो गया, तो ऑलमोस्ट आधा रह गया है यहां पर। और नेट एनपीए 3.65 से गिरकर 0.75, जो कि हमारे हिसाब से ये बहुत ही पॉजिटिव ट्रेजेक्टरी में इसको लेके जाएगा आगे आने वाले समय में। तो ये पैरामीटर बहुत अच्छे हैं, इस बात को समझिएगा आगे चलकर। और यहां पर आपको पता ही होगा इनके पुराने chief executive officer Chandra Kochhar ji, इनको अब यहां पर आगे कोर्ट में लेके जा रहे हैं, मुंबई हाई कोर्ट में अपनी जो उनकी पेंशन स्कीम है वो लेना चाहते हैं। और साथ साथ में इनके पास 1000 करोड़ के स्टॉक ऑप्शंस है, वो भी चाहते हैं कि वो उनको मिले, जो कि ICICI Bank ने उनके निकाल लिए थे जब से वो फ्रॉड के चलते हुए पकड़े गए थे। देखिए नए निवेशकों को समझना है कि जो गिरावट आती है अच्छे बढ़िया स्टॉक में, वो एक अपॉर्चुनिटी की तरह से यूज करनी चाहिए आपको। ICICI Bank और HDFC Bank दोनों ही दिग्गज स्टॉक है। आइए जरा चलकर सबसे पहले ICICI Bank का आज का व्यू देखते हैं। तो अगर हम ICICI Bank को देखें, आज ये गिरते हुए करीब 4.1% गिरा हुआ है, 711 रुपए के आसपास कारोबार कर रहा है, खुला ही गैप के साथ, क्योंकि रशिया की न्यूज थोड़ी सी नेगेटिव थी और उसके बाद से स्टॉक ने थोड़ा-थोड़ा नीचे की तरफ को जाना काम किया है। अब यहां पर जब रशिया की लड़ाई शुरू हुई थी तो 703 का लो बना था, तो एक मान के चल सकते हैं 700 रुपए एक राउंड फिगर भी है, ये काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। यहाँ के आसपास आप चाहें तो पहले ट्रांच में अपने पोर्टफोलियो में इसको ऐड कर सकते हैं। बुलिंजर बैंड के लोअर हिस्से में है, जो कि एक अच्छा कंफर्ट फीलिंग देता है खरीदने के रेफरेंस में, और यहाँ पर अगर ऊपर चलने लगा तो शॉर्ट टर्म के टारगेट 775 के आसपास मान के चलिए। बुलिंजर बैंडविड्थ 16 के आसपास है, जो इसको थोड़ा सा पॉजिटिव टेरिटरी में लेके जाने की कोशिश करेगी। अगर आज के शेयर ट्रेड देखे जाए तो करीब करीब 1.3 करोड़ शेयर है एक्सचेंज में, जिसमें 60% की डिलीवरी है, तो काफी अच्छा डिलीवरी के साथ ICICI Bank ट्रेड होता है। यही चीज अगर हम HDFC Bank की देखें तो HDFC Bank में करीब 1 करोड़ के आसपास शेयर ट्रेड होंगे शाम को जाते जाते, और उसमें से 75% की डिलीवरी है, तो यहां पर काफी हैवी डिलीवरी के साथ सेलिंग हो रही है, ये बात समझिए। अगर एचडीएफसी की बात करें तो एचडीएफसी 1370 के आसपास ट्रेड कर रहा है, यहाँ पर ये भी 4% की तरह से गिरा हुआ है करीब करीब, तो इसने भी यहाँ पर 70 पॉइंट के आसपास गिरावट की हुई है। अगर यहाँ पर HDFC Bank का लॉन्ग टर्म का थोड़ा सा चार्ट देखें तो देखिए HDFC Bank ने ऊपर से थोड़ा सा फॉल शुरू किया है। यहाँ पर देखेंगे तो 1575 के आसपास से गिरकर 1370, इसने इनफैक्ट यहाँ पर थोड़ा वीक काउंटर लग रहा है, अपना पुराना लो यहां से तोड़कर नीचे की तरफ को ये चला गया है और भी ज्यादा, तो यहां पर वीकनेस हमें लग रही है कि अभी बढ़ रहेगी मार्केट की। नियर टर्म का जो सपोर्ट रहेगा वो 1350 के आसपास रहेगा, 1350 और 1345 के बीच में ये काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह से काम करेगा। पहले भी इसने यहां से काफी अच्छा सपोर्ट लिया है अपना, ऑलमोस्ट ये जो 2021 ईयर की ग्रोथ है वो अब ऑलमोस्ट नलीफाई करने की कोशिश कर रहा है। तो थोड़ा सावधानी से काम कीजिएगा, यही आपको बताना चाहते हैं। Stock market में time to time profit book करना भी चाहिए और आपको राइट लेवल पर जब डिप नीचे आ जाए तो वहां पर बाय भी करना चाहिए। देखिए आज HDFC Bank का बुलिंजर बैंड के बाहर पूरी कैंडल बनी है, ये बेचने का मौका नहीं है, ये खरीदने का मौका है यहाँ पर इस तरह के स्टॉक में। तो इस बात को हमेशा आप अपने पल्लू में बांध के रखिएगा। क्या गुड टाइम है बाय करने के लिए? हमारे हिसाब से जी हाँ, और यहाँ पर आपको निवेश करना चाहिए, थोड़ा थोड़ा ग्रेजुअली निवेश करते रहिए। यूक्रेन की समस्या बढ़ती जा रही है और वहां पर लड़ाई और भी तेजी से बढ़ रही है, जिसकी वजह से थोड़ा जियोपॉलिटिकल टेंशन है और डॉलर जो है, जो ऑयल है, 100 रुपए के ऊपर पहुंच गया है। तो देखिए 100 हमें अच्छे से याद है 2008 के आसपास था वहां पर 100 रुपए के ऊपर, और तब से इन्फ्लेशन भी बहुत ज्यादा बढ़ी है। तो उस हिसाब से देखा जाए ये 108 के आसपास डॉलर जो पहुंचा है यहाँ पर ऑयल का रेट, ये अच्छी खबर नहीं मानी जाएगी Stock market के रेफरेंस में। बट अगर हम एचडीएफसी की बात करें, आगे आने वाला समय पॉजिटिव रहेगा क्योंकि दोनों स्तर पर ये काफी मेहनत कर रहे हैं, रिटेल बिजनेस को भी ग्रो कर रहे हैं और साथ-साथ में अपना कॉर्पोरेट बिजनेस को भी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं।
Enterprise factory and digital factory. आगे आने वाले समय में सब लोग डिजिटल से काम करना चाहते हैं, जो कि इनके लिए एक की सिस्टम है। आगे चलकर इंटीग्रेट करेंगे अपने फिनटेक और टेक जायंट के साथ में, जो इनको आगे आने वाले 20 सालों तक के लिए बढ़िया ग्रोथ दिखाई देगी आगे। हमारे हिसाब से हमारा point of view good opportunity है लॉन्ग टर्म के लिए। दोनों ही स्टॉक बहुत बढ़िया है। आप चाहें तो डिप पर इसको खरीदते रहिए। चैनल को चाहे तो फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपको कोई स्पेसिफिक एडवाइस चाहिए शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के टारगेट के लिए या अपने पोर्टफोलियो के लिए, तो हमें स्पेसिफिकली पेड मेंबर बन सकते हैं। आपको सारी डिटेल वीडियो में मिलेगी। Please consult financial advisor. Channel का फाइव एफ रूल ट्रेनिंग के लिए मेल ड्रॉप करें। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।